वेलकम टू माई चैनल और आज हम थरी डाइमेंशनल जो मैं ट्री बारे में पड़ेंगे ठेक है किस तरीके से सबसे पहले तो इसकी डैफिनेशन पताओ नीचे ठेक है three dimensional इसके नाम में ही इसकी definition लिखी हुई है सबसे पहले तो word है three ठीक है फिर है dimension dimension का मतलब है axis से मतलब तीन axis होंगी यहाँ पर axis कह सकते हो लेकिन line भी कह सकते हो लेकिन यहाँ पर point कहा कि यहाँ पर line नहीं कहेंगे line सिरफ समझ सकते हैं कि तीन line होंगी ठीक है और geometry का मतलब है shape से ठीक है shape से यहाँ फिर कोई भी figure हो ठीक है इस तरीके से three dimensional geometry होगी ठीक है मतलब तीन axis होंगी ठीक है लेकिन इसको आसान language में समझने के लिए यह कह सकते हैं कि तीन line होंगी ठीक है अब यहाँ पर question यह उठता है कि लाइन और axis में difference क्या है ठीक है ना लाइन और axis में difference क्या होगा भी इसका पता होना चीए ठीक है उससे पहले यहाँ पर कुछ से basic drum बार-बार यूजोंगी ठीक है बेसिक drum यूजोंगी बस उनका पता होना चीए किस तरीके से जैसे यहाँ पर three dimension है उससे पहले वन डाइमेंशन होता, वन डी, ठेके न, वन डी का मतलब डाइमेंशन से, ठेके न, इस तरीके से वन डाइमेंशन का मतलब लाइन से, ठेके, मतलब एक सिंगल लाइन, लाइन का मतलब एक स्टेट लाइन, इस तरीके की कोई भी एक स्टेट लाइन हो सकती है, ठे लेका मतलब इसे तरीक के यह ना हूँ, ठेकर ना, मतलब बीच में कोई भी करा हूँ, ना बने, कोई भी बेंड ना हू music इसका यह मतलता, स्टेटलाइन से मतलब है फिके यह वन डाइमेन्जन, इसी तरीके से टू डाइमेनों , ठेक़ा ना, टू डाइमेन्जन में 3 3-dimension में 3-axis है तो 2 में 2-axis होगी इसी बात है ठीक है 2-axis होगी ठीक है और इसी तरीके से 3-dimension 3-dimension का मतलब 3-axis से या फिर समझने के लिए यहाँ पर कह सकते 3-line होगी अब किस तरीके अब यहाँ पर difference क्या है लाइन और एक्सिस के बीच में लाइन की तो यह definition है कि जिसके अंदर कोई भी bend ना हो इस तरीके से ठीक है जिसके अंदर कोई भी bend ना हो ठीक है और यह दोनों direction में increase हो सकती है मतलब इस side भी right and side भी और इस side भी इस तरीके से ठीक है ना infinite path तक यह increase हो सकती लाइन का यह मतलब ह होता है ठीक है तो अब इसी तरीके से रे है ठीक है रे या फिर कहें एरे एरे क्या होती है बस पता होना चाहिए कि एक डारेक्शन में इंक्रीज होगी मतलब एक साइड यहां पर फिक्स पोइंट हो जाएगा दूसरे साइड में इंक्रीज हो पस यह array की condition एक बार और बढ़ा दो, मतलब दोनों साइड fixed point की बात हो जाए, उसके अंदर बीच का जो distance है, उसका नाम है line segment, segment का मतलब क्या होता, part, मतलब line का एक छोटा सा हिसा, इस तरीके से, कोई भी हिसा हो सकता है, यह हो सकता है, या फिर इतना हो सकता है, तेक ना, वो condition क्या होगी, axis का मतलब, cdc बात है, एक fixed line है, ठीक ना, एक fixed line होगी, और line कौन सी, straight line, एक fixed line होगी, ठीक है, लेकिन यह आपर एक condition, उस condition का क्या नाम है, कि from reference, ठीक ना, from reference, अब reference का मतलब क्या है, जैसे origin, reference क्या होगा, इस case में, origin, ठीक है, अब इस reference word को समझना, एक simple सा example लेकर देखो, किस तरीकी से कोई भी एक line है, या फिर कोई एक wire है, ठीक ना, उसकी length है, जैसे 5, कोई भी unit ले सकते है, जैसे 5 meter ले ली, ठीक ना, यहां से यहां तक का distance है, 5 meter, कोई भी unit ले सकते है, समझने के लिए, ठीक है, लेकिन, हमें कैसे पता चला कि यह 5 है, ठीक ना, समझने के बात है, आपर में कैसे पता चला कि यह length 5 है, मतलब 0 से start हुई, सही बात है, और यहां से यहां तक की length का नाम है 5, सही बात है, 0 से start हुआ, मतलब यहां पर reference 0 था, सही है, इसी तरीके से जब axis की बात करते हैं, तो वहां पर 0 की बजाए origin हो जाएगा reference, औ origin की तरीके होगा, तो origin कुछ इस तरीके होगा, 0,0 type का, ठीक है, अब जैसे axis की बात कर रहे थे हम, ठीक ना, axis, मतलब एक fixed line की तरीके से, अब इस तरीके से, पलस उन क्लास में भी पड़ा है हमने, ठीक ना, मतलब axis क्या होती है, मतलब यह है origin, जहां पर origin, इस side x-axis, ठीक है और पलस की, ठीक है, और इस side उपरोती है y-axis, सही बात है, ठीक है ना, इस तरीके से, और इस side minus x-axis और नीचे minus y-axis, सही बात है, ठीक है ना, यह है वो x-axis, जैसे आपर x है या इस case में y है, इस side minus x, इस side minus y, सही बात है, ठीक है इस तरीके समझना, अब यह point है o, o का मतलब origin और origin कुछ इस तरीक के कोगा 0,0 सही बात 0,0 टाइप का origin होगा लेकिन किस case में 2D के case में सही बात है ठीक है ना 2D के मतल टू डाइमेंशन अब यहाँ पर एक basic ट्रम में यह है टू डाइमेंशन वर्ड लिखाओ या फिर यहाँ पर plane लिखाओ एक ही मतलब रहेगा two dimension का मतलब दो axis ठीक है या फिर कोगे plane किसे की जैसे यह seat है example क्या हो सकता है कोई भी seat of paper इसका example हो सकता है जिसके असके अंदर शिरप 2 लैंथ हो ठीक है यहा फिर कोगे 2 लैंथ हो समझजने के लिए 2 लैंथ कह सकते हो ठीक है ठीक है जैसे यहाँ पर seat है जो rectangle type की दिख रही है मतलब एक length है और दूसरी का नाम breadth है या फिर कोओ कि दो distance की बात हो रही है इस तरीकी से ठेक है दो dimension का ये मतलब रहेगा अब बात करने हमने three dimension की तो three dimension word लिखाओ या फिर इसकी जगे ये word लिखाओ space एक ही मतलब होगा ठेक है three dimension लिखाओ या फिर space एक ही मतलब होगा जिसके अंदर three line हो तीन axis हो या फिर तीन distance हो CDC बात ये है ये जो origin है आपर 0,0 ये किस case में है ये है plane का सही बात है क्योंकि ये आपर सिरफ दो axis की बात हो रही एक x की एक y की वो एक अलग बात plus x या फिर minus x इस तरीके से इस तरीके से समझना है ये है plane के हिसाब से जो ये origin लिख दिया है इस तरीके का ये plane का origin है सही है तो space में origin किस type का होगा origin O से ठेक है और origin इस तरीके से लिख देंगे 0,0,0 इस तरीके से लिखेंगे ठेक है अब इसके बाद इस चीज को समझना है कि 0,0,0 क्या लिखा इसके लिए कोई भी एक point मानगे चलो जैसे P point मान लिया X,Y इस तरीके आप point मान लिया 2D के इसाब से समझ रहे हैं origin से यहाँ पर perpendicular डाल दो इस तरीके perpendicular मतलब 90 डिगरी सही बात है इस X का मतलब है X axis पर origin से कितना distance है यह है वो X इस X का यह मतलब रहेगा X axis पर कितना distance है कहां से origin से इस तरीके से मान लो की point P मान लो यहाँ पर P की जगए क्यों मान लो क्यों point कुछ इस तरीके का लिखाओ minus X,Y सही बात है तो इस minus X का मतलब क्या हो जाएगा minus X axis इसकी तरफ origin से कितना distance है यहाँ से perpendicular डालो इस distance का नाम है minus X ठीक है लेकिन एक बात हमें पता हो ठीकि distance है जो ठीक ना distance से सिरफ मतलब distance कभी भी negative नहीं होगा या तो 0 होगा या फिर positive बेसिक सी बात है मतलब distance पैक्स है लेकिन minus का sign क्यों लिखा क्योंकि minus X axis की तरफ इस वज़े से सही बात है यह तो ही इस point के साबसे बात ठीक है अब यहाँ पर जो यह plane है plane के अंदर 4 quadrant होते है बेसिक सी बात है बस पता हो नीचे 4 quadrant ठीक ना 4 quadrant होंगे किस तरीके से कोई भी plane लिखो यहाँ पर X axis Y axis सही बात है minus X नीचे minus Y सही है यहाँ पर origin ठीक है यहाँ पर first quadrant इसको कहेंगे यहाँ पर second quadrant होता है third quadrant fourth quadrant first quadrant का मतलब क्या है कि कोई भी point हो first quadrant के अंदर उस में X भी plus का होगा Y भी plus का होगा सही बात है first quadrant की मतलब point कुछ इस तरीके का होगा X,Y जैसे यहाँ पर था ठीक है second quadrant के अंदर क्या हो जाएगा Y तो plus का लेकिन X minus का हो जाएगा point कुछ इस तरीके का हो जाएगा minus X,Y सही बात है ठीक है और जो यह point लिख दिया C को कहते है coordinate of a point ठीक है basic term में coordinate of a कोई भी point हो सकता है जैसे P हो सकता है क्यों हो सकता है कोई भी point लेके चले यह coordinate of a point लेकिन किसके साथ से two dimension के साथ से ठीक है इस तरीके से ठीक है और इस X को मतलब X axis पर कितना distance है इसको यहाँ पर plane के अंदर ठीक है plane के अंदर ही sex को क्या कहेंगे अब सिसा इस तरीके से ठीक है और y को क्या कहेंगे y का मतल क्या है y का मतल इस seat जैसे x यहाँ पर था इस y का मतल क्या है कि y axis पर origin से कितना distance है इस तरीके से कितना distance यहाँ पर perpendicular डाल दो y axis पर इस तरीके से तो जो यह distance है यहाँ से यहाँ origin से यह distance उसका नाम क्या है y इस तरीके से ठीक है और इसको कहेंगे y को कहेंगे ordinate सही है और दोनों को मिला के coordinate इस तरीके से ठीक है अब यह तो ही 2D के हिसाब से बात कि point कुछ इस तरीकेगा x, y generally point x, y ठीक है यह भी point समझ सकते इस तरीके से third quadrant में x भी negative y भी negative ठीक है fourth quadrant में क्या हो जाएगा x plus का y minus का हो जाएगा कोई भी point यहाँ पर ले सकते इस तरीके से ठीक है अब बात करने है three dimension की ठीक है ठीक है three dimension अब बस यहीं पर जो point है point कुछ two d में तो इस तरीक के का होता है तो three d में यही point कुछ इस तरीक के का हो जाएगा x, y, z सही बात है two d में हमने क्या का था कि दो axis होंगी axis का मतलब origin से origin से कोई भी एक line cdc बात तो यह है ठीक है अब जो word लिखा plane plane का मतलब क्या का था दो डाइमेंशन है मतलब two axis होंगी axis मतलब कोई straight line origin से सही बात है two axis होंगी plane के अंतर plane की खास बात क्या होता है plane ठीक है ना two axis होंगी लेकिन दोनों की दोनों इस तरीक के क्योंगी एक दूसरे perpendicular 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 का मतलब जो beach का एंगल है x और y के इस तरीके से x और y के beach का एंगल हमें sin 90 degree हो ना चीए perpendicular का ये मतलब beach का एंगल 90 degree सही बात है कोई भी two axis ठीक है अब यहाँ पर एक और बात जो x axis कह रहे हो y axis तो कहने का मतलब क्या है जैसे इस तरीके से यहाँ पर x axis y axis जनरली लेके चलते x axis को अम जनरली इस तरीके से लिखते है मतलब horizontal ड्रा करते है इस वज़े से ठीक है ना ये कोई जरूरी नहीं होता कि x axis ही यहीं पर होगी choice है कहने का मतलब का इस बात का कि यहाँ पर y मान सकते है यहाँ पर x लेकिन condition बस यह है plane की जो condition है वो यह होनी चीए कि दोनों perpendicular होनी चीए ठीक है लेकिन हम जनरली x को horizontal शो करते है और y को vertical इस वज़े से सही बात है इस वज़े से ठीक है x और y बस condition यह हो नीचे कि एक दूसरे perpendicular हो ठीक है अब इस बात का मतल क्या है यह perpendicular सही बात है अब दो axis अब वो दो axis पलस की हो सकते है माइनस की इस बात का मतल जैसे आपर माइनस x y माइनस का x नीचे माइनस y होगा बीच में ओर region सही बात है तो अगर यह angle 90 degree है इस वज़े से दोन्नों axis अब यह थोड़ी ना लिखा है यहापर जो यह दो axis है वो पलस की है या फिर माइनस की यह बात थोड़ी ना लिखा है इस बात का मतल कि यह angle भी 90 degree होगा यह angle भी यह सारे angle 90 degree होगे कहने का यह मतलब था सारी perpendicular होने चाहिए तभी plane की condition होगी plane का मतल दो dimension और दोनों की दोनों axis एक दूसरे perpendicular हो इस तरीकी से ठीक है अब यहाँ पर यह मत confuse हो ना कि दो axis के अंदर 4 axis होगी मतलब एक पलस की x एक माइनस axis तो यह पूरी है ठीक है ना axis की condition क्या थी एक fixed line कोई भी fixed line हो सकती इस तरीके से ठीक है ना origin से अब वो यहाँ पर condition यह थोड़ी नहीं कि origin से right में जाना है या फिर left में ठीक है ना इस तरीके से मतलब axis तो दो है एक x है एक y है वो एक लग बात है यह plus x और minus x की इस तरीके से आए सही बात है इस तरीके से ठीक है अब भी यह तो ही plane की बात plane का मतलब दो dimension उसके अंदर चार quadrant होते है कुछ इस तरीके से होंगे चार quadrant उनकी खास बात पताओ नीचे मतलब इस तरीके से ठीक है ना plane की condition यह रहेगी कौनसी वो एक axis बढ़ जाएगी दो की जगह क्या हो जाएगा जब 3D को या फिर space के अंदर 3 axis हो जाएगी ठीक ना इस तरीके से और second part में इसके बारे में पढ़ेगी और साथ की साथ equation of equation of plane क्या होते है equation of space क्या होते है इस तरीके से ठीक है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगे तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तब तक के लिए थेंक्यू